oracle database सीखने के लिए हमारे चैनल learncoding को सब्सक्राइब करें। What is the most common type of join? चार तरह का जॉइन यहाँ पे आपके सामने है, आपको बताना है सबसे ज़्यादा कौन सा यूज होता है। करेक्ट आंसर होगा option number A, inner join. Which concept is use to combines the records from one और मोर टेबल्स? एक या एक से ज़्यादा टेबल के रिकॉर्ड को अगर आप कंबाइंड करना चाहते हैं तब आप क्या यूज़ करेंगे? करेक्ट आंसर होगा सी नंबर जॉइन। हम ज्वाइनिंग परफॉर्म करेंगे। A query, a SQL query automatically eliminates duplicate, true या फिर फॉल्स? करेक्ट आंसर होगा फॉल्स। इसका मतलब ये होता है कि क्या हम जो भी sql क्वेरी फायर करते हैं उसमें अगर हम डुप्लीकेट रिकॉर्ड डालते हैं तो क्या वो अपने आप हटा देता है? नहीं, तो यहाँ पे false correct answer. The database language that allow us to give privileges to access data in a database, आपको बताना वो कौन सा लैंग्वेज है। चार ऑप्शंस आपके सामने है। करेक्ट आंसर होगा A number DCL, data control language हमें अलाउ करता है कि हम डेटाबेस को एक्सेस करने का प्रिविलेजेस दे सके किसी को, ठीक है। Which operator combines the result of two और मोर क्वेरीज विथ डुप्लीकेशन? ऐसा कौन सा ऑपरेटर है जो कि दो या दो से ज़्यादा क्वेरी को, रिकॉर्ड को कंबाइंड करता है, वो भी डुप्लीकेट रिकॉर्ड के साथ? करेक्ट आंसर होगा यूनियन ऑल, ठीक है। How many types of function in SQL? Correct answer होगा टू टाइप्स का फंक्शन होता है sql में, single row function, multi row function. अगर आप sql प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का कंप्लीट कोर्स प्रैक्टिकल के साथ करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आप जाएंगे तो आपको sql का कंप्लीट कोर्स करने मिल जाएगा। अभी तक इस वीडियो में हमने जितना भी क्वेश्चन आपको बताया सभी का प्रैक्टिकल आपको उस लिंक में मिलेगा, आप जाके कंप्लीट कोर्स स्टार्ट करिए और oracle database कोई भी इंटरव्यू होगा आपका ज़रूर निकलेगा। अभी चलिए हम अपने अगले mcq की तरफ बढ़ते हैं। अब आपको आउटपुट बताना है, हमारा क्वेरी है सेलेक्ट अपर। अपर एक फंक्शन होता है sql में। अगर अपर फंक्शन के अंदर आप लिखते हैं ankush कुशवाहा, कुछ भी आप लिखते हैं फ्रॉम डुअल, डुअल एक डम्मी टेबल है, तो इसका आउटपुट क्या आएगा? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सभी चीज़ कैपिटल में प्रिंट हो जाएगा क्योंकि अपर फंक्शन हम यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है सेलेक्ट लेंथ। आपको learncoding का लेंथ बताना है फ्रॉम डुअल, ठीक है। डुअल मतलब हम oracle database के टेबल के साथ अपने इस इनपुट को फिट करके बस आउटपुट देखना चाहते हैं, इसका लेंथ कितना आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सी नंबर 12। आप जितना भी यहाँ पे आउटपुट देख रहे हैं क्वेरी का आउटपुट, हमने एक एक क्वेरी को प्रैक्टिकली करके दिया है। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है, अगर आप उस लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप कंप्लीट sql सीख पाएंगे। तो हमने sql लैंग्वेज को oracle database के साथ कंप्लीट किया है प्रैक्टिकल के साथ। आप चाहें तो अदर डेटाबेस के साथ भी sql को परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे माई sql, एम एस एक्सेस, इन सभी के साथ, ठीक है। तो आप ज़रूर जाइए, प्रैक्टिकल देखिए, तब आपको पता चलेगा कि ये learncoding का लेंथ ट्वेल्व क्यों हो गया। अभी ये वाला जो हमारा आ रहा query select concat A B C D E F G from dual, इसका आउटपुट क्या आएगा अगर आपको जानना है तो इसका भी प्रैक्टिकल हमने किया हुआ है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जोड़ देगा, कॉन्केट मतलब एक कर देना, मर्ज करना। Select L pad, L pad एक फंक्शन होता है जो कि क्या करता है, लेफ्ट साइड में ऐड करता है कैरेक्टर सबको। जैसे यहाँ पे अंकित हमारा एक स्ट्रिंग है जो हम इनपुट कर रहे हैं, टेन हम टोटल लेंथ प्रोवाइड कर रहे हैं और हम चाह रहे हैं ये स्टार ऐड हो जाए। तो ये स्टार कहाँ ऐड होगा, लेफ्ट साइड में, क्योंकि हम एल पैड यूज़ कर रहे हैं। तो आउटपुट आएगा ए नंबर, पाँच ठो स्टार, पाँच हमारा इसका लेंथ हो गया total ten. Select R pad, उसके बाद हम फिर एल पैड यूज़ कर रहे हैं फंक्शन, अंकित टेन डॉलर का सिंबल फोर्टीन फिर डॉलर, तो ये फोर्टीन हमारा स्ट्रिंग का टोटल लेंथ है। तो सबसे पहले एल पैड फंक्शन क्या करेगा, ये टेन साइज को कंसिडर करेगा, तो ये अंकित का हो गया फाइव और बचा इसमें फाइव, तो एल पैड क्या करेगा, फाइव डॉलर को ऐड करेगा अंकित के जस्ट पहले, फाइव डॉलर यहाँ पे देखिए ऐड हो गया, ठीक है। उसके बाद अब एल पैड अपना काम कर चुका है, अब आर पैड अपना काम करेगा। टोटल लेंथ था फोर्टीन, उसमें से टेन कवर हो चुका है, एल पैड ने कर दिया, चार बचा, तो राइट साइड में चार ऐड हो जाएगा क्योंकि आर पैड काम कर रहा है, ठीक है। हमने प्रैक्टिकल करके दिया है, आप प्रैक्टिकल देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और देखिए। Select trim both from Oracle, यहाँ पे देखिए ये लगे हुए हैं, अगर हम दोनों साइड से ट्रिम करना चाहेंगे तो हम क्या यूज़ करेंगे, आउटपुट क्या आएगा आपको बताना है। इस ट्रिम फंक्शन को हम यूज़ करेंगे तो जब यूज़ करेंगे ये फिट करेंगे हम तो आउटपुट आएगा इसका ऑप्शन नंबर सी ओरेकल। दोनों साइड से ट्रिम कर देता है ट्रिम फंक्शन, ठीक है। अभी आपको इसका आउटपुट बताना है इस क्वेरी का। सेलेक्ट ट्रांसलेट फंक्शन यूज़ कर रहे हैं हम, हमारा स्ट्रिंग है ओरेकल सर्वर और हम ओ ई सी तीन कैरेक्टर सेलेक्ट किए हैं इस स्ट्रिंग से और उनका वैल्यू हम रिप्लेस कर रहे हैं, मतलब चेंज कर रहे हैं वन डबल ज़ीरो में, तो आउटपुट क्या आएगा आपको बताना है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ओ के जगह पे वन आएगा, ई और सी के जगह पे जीरो रिप्लेस हो जाएगा इस वाले स्ट्रिंग में, तो ये आउटपुट करेक्ट हुआ। अगला क्वेश्चन है सेलेक्ट रिप्लेस फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, सेम स्ट्रिंग ओरेकल सर्वर है, ये क्या करता है, रिप्लेस जो है स्ट्रिंग के साथ काम करता है, ये इसको ये पूरा को स्ट्रिंग कंसीडर करेगा। ई आर का वैल्यू यहाँ पे टेन है, तो जहाँ जहाँ ई आर मिलेगा वहीं पे टेन आएगा, तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, क्योंकि ई आर देखो एक यहाँ पे है तो टेन है, उसके बाद यहाँ पे टेन है, इसका मतलब यहाँ पे भी देखिए ई आर है। ट्रांसलेट और रिप्लेस में यही फ़र्क होता है कि ट्रांसलेट जो है character by character value replace करता है, हर कैरेक्टर का अलग अलग। रिप्लेस जो है वो पूरा को स्ट्रिंग कंसीडर करता है और पूरा स्ट्रिंग को एक सिंगल वैल्यू देता है।
सब एस टी आर फंक्शन में अगर हम ये स्ट्रिंग पुट करते हैं oracle सर्वर 2 और 4 लिखते हैं तो आउटपुट क्या आएगा? 2 का मतलब कि सेकंड कैरेक्टर से स्टार्ट करना है, यानी आर से स्टार्ट करना है, 1 के बाद 2 और 4 तक जाना है, यानी इतना output A number. Select in S T R function में अगर इसको पुट करते हैं ओ, ये हमारा ओ है, ठीक है, कैरेक्टर ओ सेलेक्ट किए हैं इस स्ट्रिंग से, 1 1, इसका मतलब 1 से स्टार्ट करो और 1 तक ही जाओ तो आउटपुट क्या आएगा, 1 आएगा। सेलेक्ट इन एस टी आर, फिर इन एस टी आर फंक्शन में एक और स्ट्रिंग है oracle, ई को सेलेक्ट किए है 1 और यहाँ पे माइनस वन लिखे हैं। तो ये आपका होमवर्क है, ठीक है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। अगर आपको नहीं समझ में आता कौन सा आंसर करेक्ट होगा तो आप अपने oracle database में इस क्वेरी को फायर करिए, आपको आउटपुट पता चल जाएगा। आउटपुट समझने के लिए प्रैक्टिकल तो मैंने करा ही दिया है, आप हमारा प्रैक्टिकल वीडियो भी देख सकते हैं। Select A B S, A B S मतलब एब्सोल्यूट फंक्शन में अगर हम कोई भी वैल्यू पुट करते हैं, जैसे माइनस वन ट्वेंटी थ्री पुट करेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, रिजल्ट आएगा बी नंबर 123। ये क्या करेगा, सिर्फ एब्सोल्यूट वैल्यू रिटर्न करेगा, ये माइनस को इग्नोर करेगा। अभी यहाँ पे सील फंक्शन यूज़ करते हैं अगर इस वैल्यू के साथ, तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट आएगा ऑप्शन नंबर बी 124। ये क्या करता है, फ्रैक्शन को तो इग्नोर करता है ये, साथ ही साथ थोड़ा सा वैल्यू इंक्रीज करके दिखाता है, जस्ट क्लोज वैल्यू, ठीक है, 123.45 का क्लोज वैल्यू हो गया 124, ठीक है। How many joins types in SQL, SQL में कितने टाइप का जॉइन होता है? करेक्ट आंसर होगा option number D 7। Natural join work same like inner join, inner join की तरह काम करता है natural join. Which join is equivalent to Cartesian product? Correct answer होगा option number C cross join. In inner join the keyword inner is optional, optional होता है, अगर आप इनर जॉइन में इनर कीवर्ड नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा। Views can be created from one table view, many table view, another view या फिर all of above. Correct answer होगा option number D. Which view is to ensure that all update and insert satisfy the condition in view definition? Correct answer होगा option number B with check option view ही हमें अलाउ करता है, तब जब हमारा कंडीशन सेटिस्फाई होगा तभी हम इंसर्ट और अपडेट ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं विथ चेक ऑप्शन व्यू में। sql के मल्टीपल क्वेश्चन चॉइस में अब हमारा क्वेश्चन है can we perform write operations into a view? Correct answer होगा यस, हम कर सकते हैं। What is syntax for drop the view? View को ड्रॉप करने का सिंटैक्स क्या है? करेक्ट आंसर होगा option number C drop view view name.
An index helps to speed up select query, where clause, both A and B या फिर नन। करेक्ट आंसर होगा option number C, both A and B. Index is used to improve the performance of table, that means speed up data retrieval, true. ठीक है। Correct syntax to create index command. Index command create करने का सही सिंटैक्स कौन सा है? Option number C, create index, index name on table name. किस टेबल पे बनाना चाहते हैं मेंशन करना पड़ेगा। A index is created based on only one table column. चार ऑप्शंस आपके सामने है। करेक्ट आंसर होगा option number C, a single column index is created based on only one table column. How many types of indexes are there in SQL Server? Two types. Which of the operation are not satisfies in trigger? Alter. How can we specify a row level trigger? Correct answer होगा option number C, using for each row. The SQL set operations include, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर होगा option number D, all of above. Set operators are used to, यहाँ पे भी चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा हमारा compile the results from two queries. दो क्वेरीज के रिजल्ट को कंपाइल करके सेट ऑपरेटर हमें शो करता है, इसीलिए हम इसका यूज़ करते हैं। Rules that are needed to be followed in set operators in SQL are, चार ऑप्शंस आपके सामने, करेक्ट आंसर होगा बोथ ए एंड बी, मतलब all columns must be identical in number and order, there must be compatibility between data types. ठीक है। Select 100 plus null plus 500 from dual, correct output आएगा इसका ऑप्शन नंबर सी। अगर आप नल किसी भी वैल्यू के साथ अप्लाई करेंगे तो उसका आउटपुट आपको नल ही मिलेगा। How to create user in Oracle, Oracle database में यूजर क्रिएट करने का क्वेरी क्या है? करेक्ट आंसर ए नंबर होगा, create user user name identified by password. अगर ये क्वेरी फायर करेंगे तो आपका यूज़र बन जाएगा। जाहिर सी बात है यूज़र नेम में आप कोई भी नेम प्रोवाइड करेंगे और पासवर्ड के लिए आप कुछ भी पासवर्ड सेट करेंगे। इस क्वेश्चन में आपको बताना है which of the following is use to retrieve records between two ranges of value. दो वैल्यू के रेंज में अगर आपको रिकॉर्ड को फेच करना है टेबल से, तब आप क्या यूज़ करेंगे इन चारों में से? करेक्ट आंसर होगा option number D, between. SQL views are also called, SQL में जो व्यू होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Simple table, complex table, database table या फिर virtual table. Option number D correct होगा, वर्चुअल टेबल कहलाता है हमारा व्यू। ठीक है। Delete command is use to delete table, delete column, delete records या फिर डिलीट डेटाबेस। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, रिकॉर्ड को डिलीट करने के लिए हम डिलीट कमांड यूज करते हैं।
Which of the following is not a constraint in SQL? आपको बताना है इन चारों में से sql में कौन कंस्ट्रेंट नहीं है। करेक्ट आंसर होगा option number D, union all constraint नहीं है। यहाँ पे ब्लैंक है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा करेक्ट आंसर और फिट होगा यहाँ पे। Is use to retrieve pattern wise information, तो यहाँ पे सी नंबर करेक्ट आंसर होगा। लाइक ऑपरेटर हम यूज़ करते हैं पैटर्न वाइज इंफॉर्मेशन को रिट्रीव करने के लिए डेटाबेस टेबल से। Like operator contains two wild card character which are, आपको चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो एक भी ऐसा sql लैंग्वेज का मल्टीपल चॉइस का क्वेश्चन नहीं होगा जो मैं मिस करूंगा या फिर जो आपसे इंटरव्यू में या फिर एग्जाम में ना आए। तो वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए, हो सकता है आप इसके ज़रिए sql तो बेसिक सीख ही जाएंगे। What is returned by init cap? Init cap में अगर हम ये वैल्यू पुट करेंगे तो आउटपुट में क्या रिटर्न होगा? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सिर्फ और सिर्फ पहला वाला जो कैरेक्टर है वो कैपिटल में आएगा, बाकी सब स्मॉल में रहेंगे इनिट कैप यूज़ करने से। Which operator eliminate duplicate records? ऐसा कौन सा ऑपरेटर है जो कि डुप्लीकेट रिकॉर्ड को अलाउ नहीं करता है? करेक्ट आंसर होगा option number B, distinct. Which command is use to change the definition of table in SQL? ठीक है, अगर आप sql के टेबल के डेफिनेशन को चेंज करना चाहते हैं तब आप किस कमांड को यूज़ करेंगे? रीनेम, सेलेक्ट, अल्टर या फिर अपडेट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अल्टर। ठीक है, आप में से बहुत लोग सोचेंगे कि रीनेम, जबकि रीनेम का यूज़ हम करते हैं कॉलम या फिर टेबल का नेम को चेंज करने के लिए। यहाँ पे डेफिनेशन की बात हो रही है। ठीक है, What operator test column for a absence of data? Correct answer होगा यहाँ पे option number A, is null operator. Which of the following are DCL command? आपको बताना है इन चारों में से, चार ऑप्शंस में से डीसीएल कमांड कौन है। डीसीएल मतलब डेटा कंट्रोल लैंग्वेज कमांड कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, grant and revoke. DCL stands for, DCL का पूरा फुल फॉर्म क्या होता है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया थोड़ी देर पहले, data control language. Option number two correct होगा। तो चलिए अभी हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Which SQL function is use to count the number of rows? अगर आपको पता करना है कि आपके ओरेकल टेबल में कितने रो हैं, ठीक है, तो आप कौन सा फंक्शन यहाँ पे यूज़ करेंगे? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, काउंट, और आपको स्टार यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। ठीक है, Which SQL keyword is use to retrieve a maximum value? अगर आपको सबसे मैक्सिमम वैल्यू रिट्रीव करनी है तब आप क्या यूज़ करेंगे इन चारों में से? करेक्ट आंसर होगा मैक्स। ठीक है, Which of the following is not a SQL sub languages? इनमें से कौन sql सब लैंग्वेज का पार्ट नहीं है? करेक्ट आंसर होगा option number D, DSL.
How many commands are in SQL? Sorry, यहाँ पे डीक्यूएल की बात हो रही है कि डीक्यूएल यानी डेटा क्वेरी लैंग्वेज में कितने कमांड होते हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वन, वो भी वो होता है हमारा select. Which is use to change name of columns for temporary. अगर आप कॉलम का नेम टेम्पररी टाइम के लिए चेंज करना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर क्वेरी के लिए, तब आप क्या यूज़ करेंगे? इन चार ऑप्शंस में से करेक्ट आंसर होगा ए नंबर एस क्लाउज। ठीक है, DCL provides commands to perform which action like, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर होगा option number C, authorise access and other control other the database, over the database. ठीक है, क्योंकि डीसीएल में हमारा ग्रांट और रिवोक आता है, उसका यूज़ हम करते ही हैं ऑथराइजेशन के लिए। फाइनल क्वेश्चन है हमारा, when we updates any record in the table which authorization on a table allow a user to. अगर हम अपडेट ऑपरेशन परफॉर्म कराना चाहते हैं, यूज़र को देना चाहते हैं, तो हम क्या यूज़र को परमिशन देंगे? सेलेक्ट, अपडेट, ग्रांट या फिर ऑल ऑफ एबव। तो करेक्ट आंसर होगा update. User update operation perform करना चाहता है तो उसको अपडेट कमांड ही फायर करना पड़ेगा, लेकिन उसको ऑथराइजेशन हम देंगे ग्रांट की मदद से। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर होगा update. Which command is use to take back authorization. आपने यूज़र को जो भी ऑथराइजेशन दिया है अगर वापस लेना चाहते हैं तो आप क्या कमांड फायर करेंगे? Revoke. How to remove the privileges from the user Ankit.
ये क्वेश्चन का चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, ये भी आपका होमवर्क है, आपको खुद से पता करना है ना ये ऑप्शन हो सकता है ना ये कोई भी ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। आप खुद से ट्राई करके बताइएगा कौन सा ऑप्शन होगा, कमेंट करिएगा। In which year Oracle database was developed? 1977। Who is the developer of Oracle database? Larry Ellison. तो यहाँ पे हमारा एंड होता है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज का एमसीक्यू क्वेश्चन और आंसर। इंटरव्यू में इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा, मैं आपको गारंटी देता हूँ। एग्जाम में भी इससे बाहर नहीं आता है क्योंकि मैंने बहुत एग्जाम दिए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।